Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आपका SSC CGL का एग्जाम चल रहा है 2022 का। तो 12 अप्रैल 2022 को जो आपकी फर्स्ट शिफ्ट हुई है उसका हम एग्जाम एनालिसिस करेंगे। इस वीडियो में आपसे जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं 12 अप्रैल की फर्स्ट शिफ्ट को, उनको हम कवर करेंगे। 100% रियल क्वेश्चंस होंगे जो कि आपकी आज की शिफ्ट में पूछे गए हैं। सभी क्वेश्चंस जो स्टूडेंट्स हैं जिनका एग्जाम्स था उनके द्वारा ही बताए गए क्वेश्चंस हैं। अगर कोई क्वेश्चन गलत होता है तो आप हमको कमेंट बॉक्स में बताएं, या फिर इसके अलावा और जो क्वेश्चंस आपसे पूछे गए हैं उनको भी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो आपसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है, Who was honoured with the Nobel Prize 2020 for literature? तो लिटरेचर की फील्ड में नोबेल प्राइज से 2020 में किसको सम्मानित किया गया था? तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया, इसमें आपका आंसर हो जाएगा लुइस ग्लुक, जो कि अमेरिका से रिलेटेड रहेंगे। लुइस ग्लुक के द्वारा आपको नोबेल प्राइज मिला था 2020 का लिटरेचर का। ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। अब आपसे अगर और जो नोबेल प्राइजेस दिए गए हैं उनकी बात कर ली जाए, वो भी पूछ सक-, पूछे जा सकते हैं आपसे। तो नोबेल पीस प्राइज जो दिया गया है 2020 का, वो दिया गया है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को। अगर फिजिक्स की फील्ड में पूछा जाए आपसे तो एंड्रिया एम गेज, रोजर पेनरोस और रेनार्ड गेंजेल, इन तीनों को फिजिक्स की फील्ड में मिला था नोबेल प्राइज 2020 में। मेडिसिन की फील्ड में किस किस को मिला है तो Michael Houghton, Charles M Rice और हार्वे जे ऑल्टर, इन तीनों को मेडिसिन की फील्ड में मिला था। केमिस्ट्री की फील्ड में किसको मिला है तो जेनिफर डाउडना और इमैनुअल कारपेंटियर, इन दोनों को मिला है केमिस्ट्री की फील्ड में। इकोनॉमिक्स की फील्ड में अगर पूछा जाए, इकोनॉमिक साइंस की फील्ड में, तो रॉबर्ट विल्सन और पॉल मिलग्रोम, इन दोनों को मिला था आपका इकोनॉमिक्स की फील्ड में। ये आपके नोबेल प्राइजेस हो गए 2020 के। 2021 के पूछे जाने की काफी ज्यादा चांसेस रहेगी आपके एग्जाम्स में, तो 2021 नोबेल प्राइज की सेपरेट वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगी, आप उसको देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Timur Lang invaded India during the time of which ruler? तो तैमूर के द्वारा जो इन्वेड किया गया था इंडिया में, वो कौन से टाइम पे किया गया था, उस टाइम पे रूलर कौन था? तो हमारा आंसर हो जाएगा नरू-, नजरुद्दीन मोहम्मद तुगलक। तो नजरुद्दीन मोहम्मद तुगलक उस टाइम पे रूलर थे जब तैमूर के द्वारा इन्वेड किया गया था इंडिया में। और इस, और ये जो इन्वेजन हुआ था ये कहाँ से करा था इन्होंने, तो ये उज्बेकिस्तान से थे, इन्होंने इन्वेड किया था इंडिया में। अब ये 15 दिन के लिए, सिर्फ 15 दिन के लिए भारत में आए थे और दिल्ली को जो है ग्रेवयार्ड बना दिया था इन्होंने और काफी सारी डेथ हुई थी दिल्ली में, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट रहते हैं। और ये आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि तैमूर लुंग जो है ये आपके नजरुद्दीन मोहम्मद तुगलक के टाइम के आए थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Hundredth amendment act 2015 is related to. तो सौवा जो अमेंडमेंट एक्ट लाया गया था 2015 में, वो किस चीज से रिलेटेड है? तो आपका लैंड बाउंड्री एग्रीमेंट जो है इंडिया और बांग्लादेश, उससे रिलेटेड है। इसमें आपसे क्वेश्चन ये पूछा गया था कि हंड्रेड अमेंडमेंट एक्ट के टाइम पे प्रेसिडेंट कौन थे इंडिया के, ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में आज की शिफ्ट में पूछा गया है। तो आपका आंसर हो जाएगा 2015 में, आपको पता है 2017 में जो हमारे अभी करंट टाइम में है वो चुने गए थे, जो कि आपके बिहार के पहले गवर्नर थे। कौन रहेंगे?
रामनाथ कोविंद। रामनाथ कोविंद 2017 के बाद से बने हैं। उनसे पहले कौन थे? तो 2015 में कौन रहेंगे? प्रणब मुखर्जी। प्रणब मुखर्जी जिनका निधन हो चुका है, इनकी डेथ कब हुई है? 2020 में। 2020 में इनकी डेथ हो चुकी है। ये आपके फॉर्मर प्रेसिडेंट है इंडिया के, 2015 में यही थे और इनके द्वारा ही अमेंड किया गया था हंड्रेड अमेंडमेंट एक्ट को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Percentage of water in the ocean. Ocean में कितना परसेंट वाटर है? 96.5% आपका आंसर हो जाएगा। ये क्वेश्चन भी बताया गया है स्टूडेंट के द्वारा, आप इसको कंफर्म करें कि ये क्वेश्चन पूछा गया है या फिर नहीं पूछा गया। Kalbelia dance is related to which state of India? तो आपसे एक डांस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया कि कलबेलिया डांस आपका कौन सी स्टेट से रिलेटेड है, तो इसमें आपका आंसर था राजस्थान। राजस्थान स्टेट का काफी फेमस डांस है कलबेलिया डांस, जिसको कि पॉपुलरली किस नाम से जाना जाता है, तो इसको स्नेक डांस या फिर नागिन डांस भी बोला जाता है। अगर और कुछ डांस फॉर्म्स की बात करी जाए राजस्थान के जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उनको देखते हैं एक बार, तो घूमर डांस काफी फेमस है, भवई डांस हो जाएगा, कच्ची घोड़ा एक डांस हो जाएगा आपका राजस्थान का, गैर हो जाएगा, चरी हो जाएगा और चेंग हो जाएगा। ये आपके डांस फॉर्म्स हैं जो कि राजस्थान स्टेट से रिलेटेड है। आगे आने वाली शिफ्ट्स में हो सकता है कि आपको ये डांस मिल जाए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं SSC CGL exam 2022 की एक्सपेक्टेड और रिपीटेड क्वेश्चंस की एक ई बुक हमारे द्वारा लॉन्च करी गई है। बिल्कुल सेलेक्टेड क्वेश्चंस हैं, जो भी आपकी शिफ्ट्स में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो इस ई बुक में काफी ज्यादा मात्रा में कवर किए गए हैं। जितनी भी अभी तक शिफ्ट्स हुई हैं उनमें काफी क्वेश्चंस आपको इस ई बुक से देखने को मिलेंगे। तो ये सिर्फ आपको थर्टी नाइन रुपीज में प्रोवाइड कराई जा रही है, तो आप थर्टी नाइन रुपए खर्च करके कुछ अच्छे क्वेश्चंस को कर सकते हैं, मिल जाएंगे आपको। तो आप इसको जरूर बाय कर लें। 700 प्लस क्वेश्चंस हैं, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं जिनको कि आपको, जो कि आपको एग्जाम्स में देखने को मिल सकते हैं। इसमें प्रीवियस ईयर जो 2021 का था उसके भी कुछ क्वेश्चंस हैं जिनको इंक्लूड किया गया है, मोस्ट सेलेक्टेड क्वेश्चंस हैं। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसको बाय कर सकते हैं। पेमेंट के बाद आपको कुछ टाइम पेज पे रुकना है, फिर आपको फाइल मिलेगी, आपको वहां से फाइल को डाउनलोड कर लेना है। अगर आप डाउनलोड नहीं कर पाते तो हमारी जीमेल आईडी आपको प्रोवाइड कराई गई है, आप इस पे हमारी जीमेल आईडी पे डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Who is the chairman of Asian Cricket Council? तो एसीसी एशियन क्रिकेट काउंसिल के करंट टाइम में चेयरमैन कौन है? तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। तो एशियन क्रिकेट काउंसिल के चेयरमैन कौन है? अमित शाह के बेटे रहेंगे जय शाह। अमित शाह जो कि होम मिनिस्टर हैं, उनके बेटे जय शाह जो हैं ये चेयरमैन है आपके एशियन क्रिकेट काउंसिल के। एशियन क्रिकेट काउंसिल का हेडक्वार्टर कहां पे है? तो कोलंबो में हेडक्वार्टर है एसीसी एशियन क्रिकेट काउंसिल का। अगर बीबीसीआई की पूछी जाए आपसे, बीसीसीआई यहां पे गलत हो गया है, अगर आपसे बीसीसीआई की पूछी जाए कि अभी करंट टाइम में चेयरमैन कौन है तो सौरभ गांगुली हो जाएंगे और राहुल द्रविड़ जो हैं वो मेंस क्रिकेट टीम के कोच चुने गए हैं, ये आपको ध्यान रखना है।
अब उसके बाद अगर आपसे आईसीसी के सीईओ पूछ लिए जाएं जो कि पहले जय शाह थे, अब अब कौन चुने गए हैं, तो जॉफ अलार्डिस जो हैं ये परमानेंट आपके सीईओ बन गए हैं आईसीसी के। आईसीसी के चेयरमैन कौन है, तो ग्रेग बार्कले। ग्रेग बार्कले जो है ये आपके करंट टाइम में चेयरमैन है आईसीसी के। इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस हो सकता है आगे आने वाली शिफ्ट्स में आपको मिल जाए। बजट 2021-22 टेक्सटाइल एलोकेशन, तो टेक्सटाइल जो इंडस्ट्री है उसको कितना बजट एलोकेट किया गया था आपका पिछला पूछा गया 2021-22 का, 2022-23 का नहीं पूछा गया है आपसे, 2021-22 का पूछा गया। तो इसमें आपका आंसर था double one double four nine six two crore. तो double one double four nine six two crore का एलोकेशन करा गया था आपका टेक्सटाइल इंडस्ट्री को बजट 2021-22 में। Hima Das is the DSP from which state of India? तो हिमा दास डीएसपी बनी थी, आपको पता होगा, इनके द्वारा रिकॉर्ड बनाया गया है 400 मीटर की रेस में, इंडिया का रिकॉर्ड है, तो वो हिमा दास के द्वारा ही क्रिएट किया गया था। और इन ये जो है डीएसपी चुनी गई थी, उस रिकॉर्ड को बनाने के बाद इनको डीएसपी बनाया गया कौन सी स्टेट का, तो इसमें आपका आंसर हो जाएगा आसाम। आसाम जिसकी कैपिटल क्या है, डिस्पुर। आप काफी सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं गुवाहाटी में, तो डिस्पुर कैपिटल है आसाम की, तो वहां का डीएसपी बनाया गया हिमा दास को, जिनको की दिहिंग एक्सप्रेस, ये आपको ध्यान रखना है, दिहिंग एक्सप्रेस के नाम से भी इनको जाना जाता है। यूनेस्को रिलेटेड क्वेश्चन, तो यूनेस्को ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड आपसे कोई क्वेश्चन पूछा गया था, United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, ये इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। तो इससे रिलेटेड आपसे कोई क्वेश्चन पूछा गया होगा, कोई साइट पूछी गई होगी या वर्ल्ड हेरिटेज साइट, कोई इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन बना होगा, ऑप्शंस के मुताबिक ही उसका आंसर दिया जा सकता है। तो जो भी क्वेश्चन पूछा गया है आप कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं। Which of the following disease can't be prevent from vaccination, तो कौन सी डिसीज होती है जो कि हम बचा, जिससे, जिसको कि वैक्सीन के थ्रू सही नहीं किया जा सकता। तो वैक्सीनेशन जो होता है, वैक्सीनेशन किस चीज के लिए होता है, जो इन्फेक्शियस डिसीज होती हैं, जैसे कि कोरोना वायरस हो गई, इस तरीके की जो डिसीज होती है, इन्फेक्शन डिसीज होती हैं, उसके लिए वैक्सीन का यूज किया जाता है। पोलियो हो गया, तो ये सब चीज जो होती है ये आपकी इन्फेक्शियस डिसीज में आती है। इसमें एक स्टूडेंट के द्वारा बताया गया है कि बेरी बेरी आपका ऑप्शन था, तो बेरी बेरी आपकी कौन से विटामिन की कमी की वजह से होती है, विटामिन बी वन की कमी की वजह से, तो ये एक आपकी डिसीज हो सकती है। तो इसी तरीके से अगर आपका ये ऑप्शन था ये आपका करेक्ट हो जाएगा। बाकी ऑप्शंस के जो आपके ऑप्शंस प्रोवाइड कराए गए थे उसके मुताबिक ही आपका इसका करेक्ट आंसर हम दे सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फंडामेंटल राइट्स रिलेटेड क्वेश्चन। तो फंडामेंटल राइट्स जो है उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा गया है, तो आपके फंडामेंटल टोटल अभी करंट टाइम में कितने राइट्स हैं, तो छह फंडामेंटल राइट्स हैं करंट टाइम में हमारे। स्टार्टिंग में जब ओरिजिनली जब इसको बनाया गया था जब कितने फंडामेंटल राइट्स थे, जब हमारे सात फंडामेंटल राइट्स थे। अगर छह फंडामेंटल राइट्स की बात करी जाए तो right to equality, right to freedom, right against exploitation, right to freedom of religion, cultural and educational right और राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज, ये आपके छह राइट्स हैं करंट टाइम में जो कि फंडामेंटल राइट्स में गिने जाते हैं।
अगर आपसे पूछा जाए सातवां आर्टिकल, सातवें आपके फंडामेंटल राइट के बारे में, तो राइट टू प्रॉपर्टी आपका सातवां था, आर्टिकल 31 में ये आता था, इसको हटा दिया गया, रिमूव कर दिया गया है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन से forty fourth amendment act of 1978 के थ्रू। ये हो सकता है आपसे यही क्वेश्चन पूछा गया हो। हमने कहां से बोरो किया है इसको, तो यूएसए से बोरो किया गया है। अगर आपसे फंडामेंटल ड्यूटीज पूछी जाती है तो वो आपका आंसर हो जाता है यूएसएसआर। अब करंट टाइम में जिसको रशिया के नाम से जाना जाता है, तो वहां से हमने फंडामेंटल ड्यूटीज को बोरो किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Which among is not a part of flower. तो फ्लावर का इनमें से कौन सा पार्ट नहीं है, आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो फ्लावर के कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स को देख लेते हैं हम। तो स्टेमन हो जाएगा, एंथर हो जाएगा, फिलामेंट हो जाएगा, petal, sepal, stigma, style, ovary और पिस्टिल। ये आपके कुछ मेन पार्ट्स हैं आपके फ्लावर के। तो अगर इनमें से ऑप्शंस था आपका तो उसके मुताबिक आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी हो सकता है इसके अलावा और कोई ऑप्शंस भी आपको क्वेश्चन में मिले हों, तो जो भी आपके ऑप्शंस थे वो आप कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं, उसके हिसाब से आपका आंसर जो है वो डिसाइड किया जाएगा। Which country will host the 2030 Asian Games. तो 2030 में जो एशियन गेम्स होंगे ये कौन सी कंट्री होस्ट करेगी, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया। अब बाकी जो हैं उनको भी आपको ध्यान रखना है। तो 2018 का जो हुआ था वो इंडोनेशिया के द्वारा होस्ट किया गया था। 2022 का इसी साल का है तो ये तो पता ही है आपको, चाइना के द्वारा किया गया था, होंगजाऊ में हुआ था। 2026 का कहां पे होगा, तो ये जापान में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। 2030 का कहां पे होगा, तो कतर की कैपिटल दोहा में ऑर्गेनाइज किया जाएगा आपका 2030 का, 2030 का एशियन गेम्स। यही आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका आपका करेक्ट आंसर था कतर। तो दोस्तों ये हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसी तरीके के क्वेश्चंस आपको वीडियो के प्रोवाइड कराए जाएंगे। एनालिसिस आपको लगातार हमारे चैनल पे प्रोवाइड कराई जा रही है। साथ ही साथ जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं उनकी भी वीडियोज आपको लगातार हमारे चैनल पे मिल रही हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। इसके अलावा बाकी जो हमारी ई बुक्स हैं, काफी सारी ई बुक्स हैं हमारी, सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उनको बाई कर सकते हैं। आपके एग्जाम्स में डायरेक्ट ई बुक से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। धन्यवाद दोस्तों।